नमस्कार दोस्तों, HEMANT ALP चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम एक नया पाठ क्षार पढ़ेंगे। ये क्षार को ही हम बेस भी कहते हैं और इसी का एक नाम है भस्म। अगर कहीं पे भस्म लिखा है तो इसका मतलब भी आप क्षार ही समझेंगे, ठीक है। इसमें देखिए महत्वपूर्ण पॉइंट क्या है। सबसे पहले क्षार की बात करें तो क्षार का जो स्वाद होता है वह कड़वा होता है, ठीक है। पहला पॉइंट आपको याद रखना है कि क्षार का स्वाद कड़वा या तीखा जैसा आपको लगेगा, ठीक है। दूसरी बात क्या होगी कि यह जो है हाइड्रॉक्सी आयन, हाइड्रॉक्सी आयन का मतलब होता है ओ एच माइनस, ठीक है। मतलब ऐसे, ऐसी चीज जो जलीय विलयन में हाइड्रॉक्सी आयन उत्पन्न करते हैं उन्हें हम क्षार कहते हैं। तीसरा पॉइंट आपको क्या याद रखना है कि यह जो है वो लाल लिटमस पेपर को नीला बदल देगा, नीला में बदल देगा। कोई लाल लिटमस पेपर है उस पे ज्यों क्षार गिरा त्यों वह किसमें बदल जाएगा, नीला रंग में बदल जाएगा। इसके अलावा चौथा पॉइंट आपको याद रखना है कि इसका जो पीएच मान होता है वो सात से अधिक होता है। सात से क्या होता है, अधिक होता है। अगर उदाहरण की बात हम करें तो आप लिख सकते हैं एन ए ओ एच एक क्षार है, के ओ एच एक क्षार है। एन ए ओ एच का मतलब यह है सोडियम हाइड्रोक्साइड, इसे आप सोडियम हाइड्रोक्साइड कहेंगे, और के ओ एच को आप पोटेशियम हाइड्रोक्साइड कहेंगे। ठीक, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। आगे चलते हैं हम तो कुछ क्षार और उनकी उपयोगिता को देखेंगे, जिसमें से सबसे पहला क्षार आपका है मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। देखिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड की अगर किस सूत्र की बात करें तो देखिए मैग्नीशियम का सूत्र होता है एम जी, और अगर क्षार है तो उसमें ओ एच आएगा ही, और यहीं पे कर देंगे होल ऑफ ट्वाइस, यानी M G O H whole of twice अगर कहीं लिखा है तो आप जान जाएँगे कि मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड है। अब देखिए मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड जो होता है ये पेट की अम्लीयता को, पेट की अम्लीयता को दूर करता है। यानी पेट की अम्लीयता को दूर करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है और इसका प्रयोग पेट की अम्लीयता को दूर करने के लिए गैस वाली दवाइयों में किया जाता है। जो गैस की कैप्सूल इत्यादि बाजार में उपलब्ध हैं उसी में किया जाता है, लेकिन इसका प्रयोग उसमें मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में किया जाता है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया के रूप में किया जाता है। इसी को हिंदी में दूधिया मैग्नीशियम कह देते हैं। ठीक, तो एकदम आपको अच्छे से याद रखना है कि जो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड होता है उसका प्रयोग हम पेट की अम्लीयता को दूर करने के लिए मिल्क ऑफ मैग्नीशिया या दूधिया मैग्नीशियम के रूप में प्रयोग करते हैं। इसके अलावा इसका प्रयोग चीनी को सफेद करने में भी किया जाता है। अगर हम बात करें दूसरे की, तो देखिए एक होता है कैल्शियम, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। देखिए जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड होता है इसका प्रयोग चूने के पानी के रूप में किया जाता है। इसका प्रयोग जो हम करते हैं चूने के पानी के रूप में करते हैं। ठीक है, अब देखिए इसी चूने के पानी को हम कहते हैं विज्ञान की भाषा में ब्लीचिंग पाउडर। क्या कहते हैं? ब्लीचिंग पाउडर कहते हैं। ठीक है, अब देखिए ब्लीचिंग पाउडर के सूत्र की बात करें तो सी ए ओ सी एल टू इसका सूत्र होता है और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड से हम ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण करते हैं और इसी ब्लीचिंग पाउडर को और हम कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड भी कहते हैं। इसी को हम कैल्शियम, देखिए कैल्शियम ऑक्सी और क्लोराइड भी कहते हैं, जो आपके परीक्षा में पूछा जा सकता, पूछा जा चुका है। इसी को कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी कहते हैं, कैल्शियम हाइपोक्लोराइड भी इसी को कहते हैं। अब अगर हम बात करें कि ब्लीचिंग पाउडर आखिर क्या होता है, तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर क्लोरीन के गंध को दूर करता है और इसके अलावा जो घर के टाइल्स होते हैं उन टाइल्स को साफ करने में, टाइल्स को साफ करने में हम कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग, ब्लीचिंग पाउडर का प्रयोग करते हैं। इसके अलावा आप सुने होंगे कैल्शियम ऑक्साइड, अगर यहाँ पे हाइड्रा हटा दिया जाए तो कैल्शियम ऑक्साइड जो होता है वह पानी के शुद्धिकरण में।
या पानी में से जीवाणुओं को मारने में कैल्शियम ऑक्साइड का प्रयोग होता है, ठीक है। अगर हम बात करें ब्लीचिंग पाउडर जो होता है वो चूने और क्लोरीन से बनता है और इसका प्रयोग क्लोरोफार्म और क्लोरीन गैस बनाने में किया जाता है। अब आ जाता है आपका तीसरा सबसे महत्वपूर्ण, जिसे आप एन ए ओ एच कहते हैं। इसे हम कैल्शियम एन ए ओ एच का मतलब हो गया sodium hydroxide. Sodium hydroxide N A O H का जो मेन काम है साबुन के निर्माण में होता है, साबुन के निर्माण में होता है। अब देखिए इसी सोडियम हाइड्रोक्साइड को हम कास्टिक सोडा भी कहते हैं, कास्टिक सोडा भी कहते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो साबुन का निर्माण हो रहा है कास्टिक सोडा वाले में, ये कपड़ा धोने वाले साबुन का निर्माण एन ए ओ एच से होता है। इसके बाद चौथा और अंतिम आ जाएगा के ओ एच। क्या आ जाएगा? के ओ एच। के ओ एच में के से हो गया पोटेशियम और ओ एच से हो गया हाइड्रोक्साइड, यानी कि पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। देखिए पोटेशियम हाइड्रोक्साइड जो है इसका भी प्रयोग साबुन निर्माण में होता है, लेकिन मुलायम साबुन निर्माण, मुलायम वाले साबुन निर्माण में हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम कुछ नोट पॉइंट देखते हैं तो अगर पहला पॉइंट हम देखते हैं तो जो अग्निशामक होते हैं, अग्निशामक होते हैं, अग्निशामकों में पाक सोडा, कौन सोडा? पाक सोडा, यानी आप कह सकते हैं बेकिंग सोडा का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगर आपसे कभी भी पूछ लिया कि सोडियम जिंकेट का सूत्र बताइए, सोडियम जिंकेट का सूत्र बताइए, जो बहुत फेमस क्वेश्चन है, तो आप बताएंगे N A two Z N O two, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से अगर आपसे कभी भी क्षार पूछेगा तो आप बता देंगे कि जिन पदार्थों का स्वाद कड़वा तथा स्पर्श करने पर साबुन जैसा होता है उसे हम क्षार कहते हैं। यहाँ तक कि चाहे वो खाने वाला सोडा हो, चाहे।